Hello friends, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। और आज मैं एक बहुत ही खास रेसिपी जो कि दुर्गा पूजा में आमतौर पे बंगाली घरों में बनाया जाता है और उसका नाम है basonti pulao. इसको कोई कोई misti polao भी बोलते हैं। इससे पहले कि हम ये रेसिपी बनाना शुरू करें, आप मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमने करीब 250 ग्राम चावल ले लिया है। अभी हम चावल में पानी डालेंगे और चावल को अच्छी तरह से धो लेंगे। इसके बाद हम इसको करीब 15 मिनट तक ऐसे ही भिगो के रख देंगे। इसके बाद हम अच्छी तरह से छान लेंगे। अभी एक बाउल में हमें जो भिगो के रखा हुआ था चावल उसको डाल देना है और उसमें एक एक करके आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, करीब 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, 1 चम्मच घी डालेंगे। मैंने यहाँ पे देसी घी यूज़ किया है, इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है। और अभी हमें सबको अच्छी तरह से मिला लेना है। देखिए हमने अच्छी तरह से मिला लिया है। अभी इसको हमें 15 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है। अभी एक कढ़ाई में हमें करीब आधा चम्मच घी डालना है। जब घी अच्छी तरह से गर्म हो जाए तब हमें कुछ काजू और किशमिश को डाल देना है और इन सबको अच्छी तरह से 1 से 2 मिनट के लिए फ्राई करना है।
तो आप देख ही सकते हैं हमारे जो ड्राई फ्रूट्स है वो फ्राई अच्छी तरह से हो गया है। अभी इन सबको हमें अलग जगह पे निकाल लेना है। इसके बाद उसी कढ़ाई में हमें करीब 2 चम्मच कोई भी वेजिटेबल ऑयल डाल देना है। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाए उसके बाद हमें एक एक करके एक तेज पत्ता, 2 से 3 इलायची, 2 से 3 लौंग और करीब 1 इंच साइज़ का दालचीनी हमें डाल देना है। इसके बाद हमें इसमें जो पहले से हमने मैरिनेट करके रखा हुआ था चावल, उसको डाल देना है। इसके बाद चावल को हमें करीब 1 से 2 मिनट तक मीडियम फ्लेम में अच्छी तरह से फ्राई करना है। अभी इसमें हमें करीब 400 ml पानी डाल देना है। फिर इसमें फ्राई किए गए हुए सारे के सारे ड्राई फ्रूट्स को डाल देना है और सबको अच्छी तरह से मिला लेना है। अभी इसमें करीब 2 चम्मच चीनी हमने डाल दिया है। आप चाहे तो चीनी ज़्यादा कम कर सकते हैं। देखिए पानी में उबाल आ चुका है। अभी हम इसको थोड़ी देर के लिए ढक देंगे।
देखिए हमने इसको ढक दिया है और अभी हमें जब तक कि पानी पूरा सूख ना जाए तब तक हमें इसको पकाना है। तो आप देख ही सकते हैं पूरा पानी जो है वो सूख चुका है। अभी गैस को हमें ऑफ कर देना है और इसको फिर से ढक्कन लगा के करीब 10 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है। तो आप देख ही सकते हैं आज की हमारी Durga Puja special recipe mishti polao या basonti pulao बनके तैयार है। और एक इम्पॉर्टेंट बात है, ये ना ही कि खाली बंगाली लोग इसको बनाते हैं, हमारे ईस्टर्न पार्ट में जैसे कि उड़ीसा में भी इसको कानिका बोलते हैं और कोई भी फेस्टिवल हो लोग इसको ज़रूर घर में बनाते हैं। तो आप भी मेरे इस रेसिपी को ज़रूर घर में एक बार ट्राई कीजिएगा और आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। सो फ्रेंड्स, आपको अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि ऐसे ही अच्छे अच्छे रेसिपीज़ मैं आप सभी के सामने ला सकूं। इसके अलावा मेरे दूसरे रेसिपीज़ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाए। सो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye.